नमस्ते आप सभी को SBT सास बहू के तड़का में आप सभी का स्वागत है। तो देखिए, बहुत ही अच्छा कचौड़ी है। देखिए, चाट की तरह बनाए हैं। एकदम बहुत ही क्रिस्पी और टेस्टी बना है, बिल्कुल मार्केट स्टाइल। तो बहुत ही स्वादिष्ट कचौड़ी है ये। कचौड़ी का चाट भी दिखा इस तरह से बेल के रख लेना है। आगे वीडियो देखिए तो पूरी जानकारी आपको देंगे। देखिए कितना अच्छा दिख रहा है। ये मूंग दाल की कचौड़ी है, बहुत ही स्वादिष्ट और बहुत ही टेस्टी, क्रिस्पी, एकदम उम्दा बना हुआ है। ये देखिए कितने अच्छे से बना है। मैं अभी आपको तोड़ के भी दिखाऊंगी और इसमें से एकदम अच्छे से पूरे आवाज़ भी आ रही है। तो ये बहुत क्रिस्पी और स्वादिष्ट है। उड़द दाल की तो कचौड़ी भी बनती है, पर ये मूंग दाल की कचौड़ी है। तो कैसे बनाते हैं आगे पूरी रेसिपी देखिए। फर्स्ट टाइम आए हैं तो हमारे वीडियो को सब्सक्राइब कर लीजिए और लाइक तो बनता ही है, कर लीजिए। तो थैंक यू आप सभी को। देखिए मूंग दाल है, हरी वाली मूंग दाल है, उसको मैं एक घंटा पहले ही भिगा दी थी और हल्का उसका पानी बाहर निकाल दी थी। ये देखिए पूरी अच्छी तरह से भीग चुका है। अब इसको मैं मिक्सी के जार में दरदरा कर लूँगी। बहुत ज़्यादा दरदरा नहीं, पर अच्छे से उसको पीस लूँगी। और ये हरी मिर्च है, धनिया पत्ती है, लहसुन है, अदरक का टुकड़ा को कूट ली थी। और ये बेसन है आधा कटोरी, दो चम्मच तेल में, एक से दो चम्मच तेल में ब्राउन होते तक के उसको अच्छे से भून लेना है, एकदम मीडियम आंच में। और इतना भून भूनना है कि बेसन की खुशबू आने लगे तब तक भून लेना है। उसमें कच्चापन बिल्कुल भी ना रहे और जले ना, एकदम मीडियम आंच में, लो में, और बराबर चलाते रहना है, चम्मच चलाते रहना है ताकि चिपके ना। बहुत ही टेस्टी और स्वादिष्ट है। और पूरी ट्रिक के साथ बनाएंगे, बनाते हैं और आपको भी बताएंगे कि ऐसे बनाना कि बिल्कुल भी वो फटेगी भी नहीं और आसानी से भी बनेगी। ये देखिए उसको भून लेने के बाद मैं मूंग दाल को डाली हूँ। इसमें हल्दी, नमक, मिर्च, लाल मिर्च और कुटा हुआ धनिया, पुदीना, सब कुछ है इसमें। ये खाने का सोडा है, मीठा सोडा, बिल्कुल चुटकी भर डालना है। ये हलवाई लोग भी डालते हैं, ये बड़ा ट्रिक है जिससे कि कचौड़ी हल्की भी बनती है, क्रिस्पी और स्वादिष्ट भी होती है, पर चुटकी भर ही डालना, इस तरह से हाथों से मिला लेना है। और अगर आपको लगता है कि बहुत सूखा है तो थोड़ा सा पानी भी डाल लेना है, हल्का डालना है। तो ये मसाला आपको दिख रहा होगा कितना अच्छा भी दिख रहा है। तो हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और लास्ट तक वीडियो देखेंगे तभी आपको मूंग दाल की कचौड़ी बनाने की पूरी विधि समझ में आएगी। ये दो कटोरी मैदा है और इसमें चुटकी भर नमक डाली हूँ। ये तीन चम्मच के बराबर तेल है। तेल इतना डालना है कि आप मुट्ठी बांधें तो बन जाए। और ये अजवाइन है, क्रश किया हुआ अजवाइन है, उसको भी डालना है। ये कचौड़ी में बहुत स्वाद भी आता है और मैदा को पचाने में भी आसान होता है। तो अच्छे तरीके से उसको मोयन को मिला लेना है। ये देखिए, ये पानी बिल्कुल थोड़ा थोड़ा करके डालना है, आधा कटोरी से भी कम है। आटा नरम लगाना है, परंतु थोड़ा थोड़ा करके पानी डालना है। और ये मेरी आटा पूरी तरह गूँथ गई है। इसको 10 से 15 मिनट तक के लिए रेस्ट करना है ताकि कचौड़ी फूली फूली बने। ये देखिए आटा कितना नरम है, एक भी नहीं चिपक रहा है। आप थोड़ा हाथों में तेल लगा के उसको अच्छे से मल लेना है। तो इस तरह से आटा लगाना है और लोई काट के रख लेना है। आप साइज अपने हिसाब से रख लेते हैं, बहुत छोटी नहीं रखना है, नहीं तो मसाला डालते नहीं बनेगा। मसाला ऐसे डालें कि वो बाहर ना निकले। इस तरह से बेल के मसाला उसमें लगाना है और हल्के आँचों, हल्के हाथों से उसको सबको दबाते हुए करना है। ये तेल गरम है कढ़ाई में और उसको मैं चेक करने के लिए छोटा सा आटा का लोई को डाली हूँ आटा। इस तरह से अच्छे से उसको ऐसे बंद कर लेना है और ऊपर का अगर हिस्सा बड़ा है तो काट देना है, नहीं तो उसको उसी में मिला के हल्के हाथों से दबाकर या तो हाथों से आप उसको बना सकते हैं या ऐसे हल्का हल्का बेल लेने से भी बहुत अच्छे से बनता है। तो देखिए कचौड़ी इस तरह से बन गई है। आगे भी आपको दिखाई हूँ कि कैसे कचौड़ी बनाते हैं। तो ये मूंग दाल की स्वादिष्ट कचौड़ी है। अगर कहीं भी लगता है कि आपका उसमें बनाने में दरार है तो उसको अच्छे से कर लेना, इस तरह से चेक कर लेना। बिल्कुल आँच एकदम पहले गरम, फिर एकदम लो में ही रखना है, आँच ज़्यादा नहीं रखना है। अपने से ये गोली जो डालें आटा का गोली बना के वो ऊपर आ जाएगा। देखने के लिए कि आटा कितना ऊपर अपने से आएगा तब हम उसको डालेंगे। थोड़ा सा चेक कर लेना, जल्दबाजी नहीं करना है। तो बस उतना ही बुलबुला आना चाहिए। थोड़ा सा आँच पहले थोड़ा तेज़ करके गरम, फिर एकदम लो में रखना है, तभी आपका कचौड़ी खस्ती बनेगी और पूरे लो में ही हम सेकेंगे जिससे कि कचौड़ी खस्ती रहे। ये देखिए हम कचौड़ी डाल दिए हैं, लो है, मीडियम लो, बस इतने में ही सेकना है। एक कचौड़ी को सेकने में ये चारों कचौड़ी को 10 से 15 मिनट का समय लगता है। आराम से तलने देना है और ज़्यादा मात्रा में ही डाल के सेकिए। देखिए कितने अच्छे से अपने आप से ऊपर आ गया है। मैं आपको अभी दिखाती हूँ। तो बहुत ही टेस्टी मूंग दाल की कचौड़ी है। तो उसका ट्रिक यही है कि आटा नरम गूँथना है और तेल इतना डालना है कि वो हाथों में आ जाए। देखिए ये ऊपर का मुंह खुल गया है, परंतु उसका बहुत ही खस्ता बना हुआ है, फटा नहीं है। देखिए पूरा आपको दिखा रही हूँ। अगर एक आध का मुंह खुला हो भी जाता है तो उतना नहीं ये करता है, मगर फिर भी आप सावधानी रखना। देखिए मेरी पूरी मूंग दाल की कचौड़ी तैयार है। उम्मीद है कि आप लोगों को हमारी रेसिपी ज़रूर पसंद आएगी। तो उसका चाट बनाकर कैसे खाना है वो भी आपको दिखाए हैं, आगे चाट भी दिखाएंगे कि कैसे बनाते हैं। Thank you so much.